एक बार की बात है राधा नाम की एक लड़की अपने पिता के साथ रहती थी। उसकी माँ बचपन में ही गुजर गई थी। वो अपने घर का काम करती फिर कॉलेज जाती थी। कॉलेज जाते समें वो रोज रास्ते में एक जगह पक्शियों को दाना डालती थी। उसके घर में भी दो पक्षी थे, उनको भी वो रोज दाना डालती थी, एक दिन उसको पक्षियों को दाना डालते जमीनदार के बेटे ने देख लिया, उसने अपने पिता से जाकर राधा से शादी करने की इच्छा जताई, जमीनदार ने राधा के पिता से बात करके अपन दाना डालती थी, राधा की सास को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं था, वो उन पक्षियों को परेशान करती थी, वो उनका दाना पानी जमीन में फेक देती थी, एक दिन राधा की सास ने पक्षियों का पिंजरा ही जमीन पर फेक दिया, उसे ये करते हुए राधा ने देख राधा ने मना किया तो उसकी सास ने राधा को ही डौट दिया इन सब बातों से राधा परेशान रहने लगी एक दिन राधा के पती ने परेशानी का कारण पूछा तो उसने सारी बात बता दी उसके पती ने राधा को पक्षियों की भलाई के लिए उनको पाक में छोड़ने की सला दी अपने पती के कहने पर राधा ने उन दोनों पक्षियों को बाकी के पक्षियों के साथ पाक में ही छोड़ दिया वो उनको कभी कभी दाना देने पाक में जाती थी अब सभी पाक के पक्षी राधा के अच्छे मित्र बन गए थे पक्षी अब राधा के घर पर भी आने लगे राधा की सास को जब ये पता लगा तो वो गुस्सा हुई वो राधा को उसके माय के छोड़ने के लिए उसको साथ लेकर गई रास्ते में कुछ चोरों ने राधा की सास के गहने चुराने की कोशिश की तभी राधा के पक्षियों ने आकर चोरों पर हमला किया जि उसने राधा से कहा कि अब हम दोनों चरिया को दाना देने चला करेंगे और पहले के दो पक्षियों को घर वापिस लेकर आएंगे ये बात सुनकर राधा बहुत खुश हुई